नमस्कार दोस्तों, Majha Technical चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जो इस कंटेंट से जो है परेशान हो चुके हैं। परेशानी क्या है कि उनके यूट्यूब चैनल पे व्यू जो है वो सडनली माइनस हो गया है, यानी कि पहले उनके हर वीडियो पे अच्छा खासा व्यू जो है उठता था, लेकिन अचानक आज के डेट में उनके हर वीडियो से जो है व्यू जो है वो माइनस हो चुका है। आखिर क्या कारण है कि आपके पहले वाले वीडियो पे व्यू जो है काफ़ी ज़्यादा आ जाता था, दर्शक उस समय काफ़ी ज़्यादा आपके वीडियो को देखते थे, लेकिन आज के डेट में वही आपका व्यू जो है क्यों वहाँ पे माइनस हो गया है? क्या आपके चैनल में टेक्निकली कुछ एरर हो रहा है या फिर आप कोई वहाँ पे मिस्टेक कर रहे हैं जिसको लेकर जो है आपके वीडियो पे व्यू नहीं इंक्रीज हो पा रहा है, वो आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जिनके तरफ से इस कंटेंट पे जो है मैसेज आते रहता है और बार बार वो एक ही पूछते हैं कि सर मेरे वीडियो पे पहले जो है प्रतिदिन जब वीडियो अपलोड करते थे तो उस पर एक हज़ार दो हज़ार व्यू इंक्रीज हो जाता था, लेकिन वही आज के डेट में मेरे वीडियो पे सौ व्यू आ रहा है। आखिर उसका रीज़न क्या है, क्या कारण है कि व्यू सडनली आपका माइनस आना शुरू हो गया, वो आज इस वीडियो में सबसे पहले जान लीजिए। तो हम आपको बता दें, देखिए हर यूट्यूबर के चैनल पे आप जाकर विजिट जरूर कर लीजिएगा। किसी भी यूट्यूबर का समय जो है ऐसा नहीं कि एक साथ चलता है। अगर आज के डेट में सौ व्यू आ रहा था, ऐसा नहीं कि आपके हर वीडियो पे जो है व्यू इंक्रीज ही होते रहेगा या फिर सौ व्यू ही आता रहेगा, बिल्कुल ऐसा नहीं होता है। यूट्यूब का यही सिस्टम है, है कि अगर आज आपके वीडियो पे व्यू ज़्यादा आया है तो कल आपके वीडियो पे जो है कम आ सकता है, क्योंकि वो डिपेंड करता है कि आपके जितने सारे सब्सक्राइबर हैं वो आपके वीडियो को जो है किस आधार पे देख रहे हैं। सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा। बड़े से बड़े यूट्यूबर के आप चैनल पे जाकर विजिट कीजिए, जो वीडियो जो है ज़्यादा चलने वाला होता है, दर्शक जिस वीडियो को ज़्यादा पसंद करते हैं उस वीडियो का व्यू जो है ज़्यादा होता है और वही यूट्यूबर अपने चैनल पे वैसा वीडियो डाल देते हैं जिस वीडियो से व्यूवर्स को उतना लेना देना नहीं होता है, तो जाहिर सी बात है उस वीडियो का व्यू जो है कम होता है। इसलिए आप जो पहले वीडियो बनाते थे उस समय जिस तरीके का आप कंसेप्ट लेकर आते थे उस पर व्यू ज़्यादा उठता था, यानी कि दर्शक जो है उस समय ज़्यादा देखते थे। लेकिन वहीं आज आप वैसे कंसेप्ट पे वीडियो बनाना शुरू कर दिए हैं जो आपके सब्सक्राइबर हैं उनको अब उस वीडियो से कोई लेना देना नहीं होता है, वो नहीं चाहते हैं कि उस तरीके का वीडियो देखें, इसीलिए अब आपके वीडियो पे जो है व्यू माइनस हो गया है। चलिए सबसे पहले इसकी मेन जो कारण है वो हम आपको बता देते हैं कि आज के डेट में आप ये समझ लीजिए कि यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे चाहे जितना भी आप कैटेगरी ले लीजिए, कितना भी कैटेगरी अगर आप यूट्यूब पे खोजेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा पचास कैटेगरी हो सकता है। पचास कैटेगरी से ज़्यादा तो कोई भी ऐसा कैटेगरी नहीं होगा जिस पे क्रिएटर्स अपना वीडियो बनाते होंगे। लेकिन कैटेगरी सिर्फ पचास है और क्रिएटर्स आप देखेंगे तो करोड़ों में आपको यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे क्रिएटर्स आपको मिल जाएंगे। अब आप सोच सकते हैं कि सिर्फ पचास कैटेगरी पे इतना यूट्यूबर जो है बनाने वाले हैं। अब उसमें होता क्या है कि आप जब वीडियो बनाते हैं रेगुलर आप वहाँ पे वर्क करते हैं, लेकिन अचानक आप कंसेप्ट को अपना जो है चेंज कर देते हैं।
आप अचानक अगर अपनी कैटेगरी को चेंज करते हैं, पहले किसी और टॉपिक पे वीडियो बनाते थे और कुछ समय के लिए जो है आप अपना कंटेंट चेंज किए और दूसरे टॉपिक पे वीडियो बना के अपलोड करना शुरू कर देते हैं। अब उसमें होता क्या है कि आप प्रतिदिन वीडियो को अपलोड करते जाते हैं और जो आपके सब्सक्राइबर होते हैं या फिर जो आपके व्यूअर्स होते हैं जो पहले आपके वीडियो को देखते थे, वो वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर देखना ही बंद कर देते हैं, वो आपके वीडियो को ओपन भी नहीं करते हैं। अब इससे यूट्यूब को ये पता चलता है, हमेशा ध्यान रखिए आपके वीडियो का व्यू कैसे इंक्रीज होता है। सबसे पहले इस टेक्निक को आप समझ जाइए। अगर आप इस टेक्निक को समझ जाएंगे तो बड़ा ही आसानी हो जाएगा कि आखिर किसी भी यूट्यूबर का व्यू कैसे बढ़ता है और कोई भी व्यक्ति जो है यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे कैसे सक्सेस कर जाता है। जैसे मान लीजिए आप कोई वीडियो जो है अपने चैनल पे अपलोड करते हैं, यूट्यूब करता क्या है कि आपके वीडियो को पाँच स्क्रीन पे दिखाने का काम करता है। अब यूट्यूब ये देख रहा है कि आखिर पाँच स्क्रीन पे जब आपके वीडियो को दिखा रहे हैं तो उसमें कितना लोग आपके वीडियो को देख रहे हैं। दूसरी बात, अब ऐसा भी नहीं है कि यूट्यूब किसी के भी मोबाइल स्क्रीन पे आपके वीडियो को दिखा देगा। आपके वीडियो का जो टाइटल होगा उसी टाइटल के आधार पे जो व्यक्ति अपने मोबाइल पे उस तरीके का वीडियो देखते होंगे उन्हीं के स्क्रीन पे यूट्यूब जो है आपके वीडियो को दिखाएगा। अब पांच जगह दिखाया जाता है, अगर उसमें व्यक्ति दो आदमी भी अगर आपके वीडियो को ओपन करता है और लगभग सत्तर परसेंट जो है आपके वीडियो को देख लेता है तो वो यूट्यूब क्या करता है, अगले दस स्क्रीन पे जो है फॉरवर्ड करता है। लेकिन सोचिए शुरुआती दौर में ही अगर यूट्यूब आपके वीडियो को जो है पाँच स्क्रीन पे दिखाया और उसमें एक व्यक्ति भी अगर आपके वीडियो को ओपन नहीं कर रहा है तो आपका वीडियो जो है वहीं पे स्टॉप हो जाता है। इसलिए हमेशा ध्यान रखिए, या फिर आप वैसे यूट्यूबर हैं जो पहले व्यू आता था तो आप जाकर अपने चैनल पे देखिए कि आखिर पहले वाले कैसा आप वीडियो अपलोड करते थे जिस पे उस समय व्यू आ जाता था और आज आप किस कंसेप्ट पे वीडियो बना रहे हैं ताकि व्यू नहीं आ रहा है। तो पहले वाले आप कंसेप्ट को पकड़िए और ये सोचिए कि आपके चैनल पे सब्सक्राइबर जो है वो किस टाइप का वीडियो देखना पसंद करते हैं। जिस टाइप का वीडियो देखना पसंद करेंगे अगर आप उसी कंसेप्ट पे वीडियो बनाएंगे तो ऑटोमेटिक आपके वीडियो पे व्यू आएगा ही आएगा। तो काफ़ी सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जो सोचते हैं कि मेरे चैनल में कोई प्रॉब्लम हो गया होगा ताकि पहले व्यू ज़्यादा आता था और आज व्यू आना कम बंद बंद हो गया है या फिर कम हो गया है। तो ऐसा बिल्कुल आपके YouTube चैनल में कोई समस्या नहीं है। समस्या सिर्फ यही है कि आपके जो सब्सक्राइबर थे या फिर आपके जो दर्शक थे वो कहीं दूसरे चैनल पे जाके शिफ्ट हो गए हैं, किसी और व्यक्ति के वो वीडियो देखना शुरू कर दिए हैं और नहीं तो आप जो है अपने वीडियो का कंसेप्ट आप चेंज कर दिए और उसी को लेकर जो आप वीडियो आज के डेट में डाल रहे हैं उस वीडियो से उस व्यूअर्स या भी सब्सक्राइबर को कोई भी लेना देना नहीं होता है।